क्या आप जानते हैं चेयर लीडर्स गर्ल एक दिन में एक मैच के अंदर कितना कमा लेती हैं? और क्या आपको पता है धोनी के हेलमेट पर तिरंगे का निशान क्यों नहीं है? और क्रिकेट का एक ऐसा नियम जो शायद आप नहीं जानते होंगे। अगर आप क्रिकेट से जुड़े इन सभी intresting facts को जानना चाहते हैं तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। चलिए देखते हैं fact नंबर एट। ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम ने हाल ही में न्यूजीलैंड को वनडे में हराकर लगातार 22 वनडे जीतने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है, जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया महिला टीम ने पुरुषों द्वारा निर्धारित विश्व रिकॉर्ड को भी तोड़कर इतिहास रच दिया। fact नंबर सेवन, आप सभी ने क्रिकेट मैचों में चेयर गर्ल्स को तो देखा ही होगा, क्या आपने कभी सोचा है उनकी एक दिन की कमाई कितनी होती है? चलिए आपको बताते हैं। चेयर लीडर्स हर मैच में लगभग 6000 से 12000 रुपए कमाती हैं। अगर उनकी टीम जीत जाती है तो 3000 का बोनस भी मिलता है। fact नंबर सिक्स, ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को पहली बार 1877 में मेलबोर्न क्रिकेट ग्राउंड में 45 रनों से हराया। ठीक 10 साल के बाद 1977 में उसी दिन उसी ग्राउंड पर ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को फिर से 45 रनों पर हराया। Fact number five, Mahendra Singh Dhoni ने अपने हेलमेट पर कभी भी तिरंगा नहीं लगवाया है। इसका कारण है कि धोनी को विकेट कीपिंग करते समय हेलमेट को नीचे जमीन पर रखना पड़ता था और राष्ट्रीय ध्वज संहिता के मुताबिक तिरंगे को जमीन पर नहीं रखा जा सकता। जमीन पर रखने की वजह से तिरंगे का अपमान होता है। इस वजह से धोनी ने अपने हेलमेट पर कभी भी तिरंगा नहीं लगवाया। fact नंबर फोर, क्रिकेट के नियमों को ज़्यादातर लोग जानते हैं, लेकिन क्रिकेट में एक ऐसा नियम भी है जो बहुत ही कम लोग जानते हैं। यदि किसी फील्डर की शरीर की छाया पिच पर पड़ती है तो छाया तब तक नहीं हिलनी चाहिए जब तक कि बल्लेबाज गेंद को हिट नहीं करता। fact नंबर थ्री, भारत को दो वर्ल्ड कप जिताने वाले महेंद्र सिंह धोनी ने इंटरनेशनल क्रिकेट में 15 साल पूरे कर लिए हैं। वर्ल्ड क्रिकेट में महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसे कप्तान हैं जिन्होंने आईसीसी में तीन बड़ी ट्रॉफी पर कब्जा किया है। धोनी की कप्तानी में Bharat ICC world T twenty 2007, cricket world cup 2011 और आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी 2013 का खिताब जीत चुका है। इसके अलावा भारत 2009 में पहली बार टेस्ट में नंबर वन बन गया था। fact नंबर टू, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रह चुके एम एस धोनी अब इंडियन प्रीमियर लीग में 150 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं, जबकि रोहित शर्मा 146 करोड़ और विराट कोहली 143 करोड़ के साथ दूसरे और तीसरे स्थान पर हैं। Fact number one, Virat Kohli 2012 और वी हजारे 1948 के ऐसे दो खिलाड़ी हैं जिन्होंने गणतंत्र दिवस पर शतक बनाया था। दोनों ने 116 रन बनाए थे। दोनों ने शतक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ बनाया था। यह दोनों मैच ऑस्ट्रेलिया के एडिलेड शहर में खेले गए थे और दोनों 6 नवंबर पर खेले गए थे। अगर आप देखना चाहते हैं ऐसे ही क्रिकेट, मूवी और रहस्यमयी चीज़ों से भरपूर आनंदमय कर देने वाले fact, तो fact of fact चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। चलिए फिर मिलते हैं किसी नए fact के साथ नई वीडियो में।